दोस्तों स्वागत है आप सभी का bihar samachar में। दोस्तों चलिए bihar के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप bihar के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
आज की सबसे पहली खबर, bihar में अब ऑनलाइन ही मिलेंगे जमीन संबंधित दस्तावेज, अब नहीं लगाने होंगे अंचल कार्यालय के चक्कर। जी हाँ, राज्य में जमीन संबंधित दस्तावेजों का ऑफलाइन वितरण बंद हो गया है। म्यूटेशन का नकल हो या एलपीसी, हर दस्तावेज के लिए अब ऑनलाइन आवेदन करना होगा। साथ ही डिजिटल हस्ताक्षर से ऑनलाइन ही दस्तावेज निकलेगा। इसके लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने अधिकारियों की सूची जारी कर दी है, जिन्हें डिजिटल हस्ताक्षर के लिए नामित किया गया है। जो अधिकारी नामित किए गए हैं उनसे अलग किसी अधिकारी के हस्ताक्षर युक्त दस्तावेज मान्य नहीं होंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राजस्व भूमि सुधार विभाग ने सात तरह के दस्तावेजों के ऑनलाइन करने की व्यवस्था की है। सभी दस्तावेज जारी करने के लिए अलग अलग अधिकारी को नामित किया गया है। कैडेस्ट्रल सर्वे, रिविजनल सर्वे और चकबंदी खतियान की नकल जिला अभिलेखागार के प्रभारी पदाधिकारी जारी करेंगे। जमाबंदी पंजी जारी करने का अधिकार सीओ को दिया गया है। इसके अलावा दाखिल खारिज और बंदोबस्त भूमि पंजी जारी करने का अधिकार भी सीओ को ही दिया गया है। वहीं म्युनिसिपल सर्वे रिकॉर्ड का जिम्मा जिला अभिलेखागार के प्रभारी अधिकारी को दिया गया है। विभाग के अनुसार इन्हीं अधिकारियों के डिजिटल हस्ताक्षर से जारी दस्तावेज मान्य होंगे। अगली बड़ी खबर, बीपीएससी पेपर लीक कांड का खुलासा, वैशाली के शिक्षक समेत चार गिरफ्तार। जी हां, bihar लोक सेवा आयोग की सड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न पत्र वायरल होने का मामला आर्थिक अपराध इकाई ने रविवार को खुलासा कर दिया। मामले में चार और अभियुक्तों को गिरफ्तार की गई है। ईओयू के खुलासे के अनुसार अनुसंधान एवं कार्रवाई के क्रम में पटना के लोहानीपुर में पेपर लीक को अंजाम देने के लिए अवैध रूप से संचालित एक कंट्रोल रूम में छापेमारी की गई। कंट्रोल रूम में नगद दो दशमलव बिरानवे लाख रुपए एवं कंप्यूटर व अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का जब्त किया गया। इस मामले में गत आठ मई को पुलिस महानिदेशक के निर्देश पर ईओयू की साइबर सेल द्वारा जांच की जा रही थी। बड़ी बात यह है कि इस गैंग का मेन सरगना पटना एनआईटी का स्नातक आनंद गौरव उर्फ पिंटू यादव निकला। इसने इंजीनियरिंग की डिग्री भी ले रखी है। अगली बड़ी खबर, तिहत्तर साल बाद भारत ने बैडमिंटन में रचा इतिहास, पहली बार थॉमस कप जीता, चौदह बार के चैंपियन इंडोनेशिया को तीन जीरो से हराया। जी हाँ, भारतीय पुरुष बैडमिंटन टीम ने रविवार को इतिहास रच दिया। टीम ने तिहत्तर साल में पहली बार थॉमस कप जीता, वो भी उस इंडोनेशिया को हराकर जिसने चौदह बार इस खिताब को हासिल किया है। भारत ने इंडोनेशिया टीम को तीन जीरो से मात दी है। आपको बता दें कि भारत इस टूर्नामेंट में पहली बार फाइनल कहा था। पांच मुकाबलों की इस खिताबी जंग में भारत ने लगातार तीन जीत हासिल की, इनमें दो सिंगल्स और एक डबल्स शामिल है। इस जीत के बाद केंद्रीय खेल मंत्रालय ने भारतीय टीमों के लिए एक करोड़ की इनामी राशि की घोषणा की है। यह पहला मौका है जब खेल मंत्रालय ने ओलंपिक, एशियन और कॉमनवेल्थ गेम के अलावा कोई बैडमिंटन टूर्नामेंट जीतने पर इनाम घोषित किया है। वहीं जीत के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय टीम के खिलाड़ियों से बात की और उन्हें इस ऐतिहासिक जीत पर बधाई दी।
बड़ी खबर, आज bihar के तीस जिलों में उमस भरी गर्मी करेगा परेशान, आठ जिलों में बारिश का अलर्ट। जी हाँ, bihar में गर्मी का पारा इतना बढ़ गया था कि लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकलना चाह रहे थे। वहीं अब bihar का मौसम में बदलाव देखा जा रहा है, जहां उमस से दिन भर लोग रविवार को दिन भर पसीने पसीने होते रहे, लेकिन पंखे की हवा भी राहत नहीं दे पा रही थी। मौसमी के प्रभाव को देखते हुए मौसम विज्ञानियों का कहना है कि अगले तीन दिन इसी तरह की स्थिति बनी रहेगी। मौसम विज्ञान केंद्र ने अगले 24 घंटे के लिए राज्य के उत्तरी भाग के सीमावर्ती जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। खास तौर पर आठ जिलों के लिए लोगों को चेतावनी दी गई है। उन इलाकों में तेज हवा के साथ बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार उत्तरी bihar में हवा की गति तीस से चालीस किलोमीटर की हो सकती है। अगली बड़ी खबर, bihar से नेपाल जाना होगा आसान, 18 मई को यात्रा की होगी शुरुआत, तेईस हजार छह सौ अस्सी रुपये लगेगा किराया। जी हाँ, bihar में बढ़ती तपिश को देखते हुए सभी स्कूलों ने छोटे बच्चों की गर्मी की छुट्टी दे दी है। वहीं अगर आप अपने परिवार के साथ घूमने जाना चाह रहे हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। आईआरसीटीसी ने पहली बार नेपाल के विशेष स्थानों की यात्रा के लिए रॉयल नेपाल टूर पैकेज जारी किया है। हालांकि यह यात्रा अट्ठाईस मई से शुरू और चार जून को वापस पटना पहुंचेगी। एयर कंडीशनर लग्जरी बस से होने वाले इस यात्रा का शुभ आरंभ गया से होगी और जहानाबाद, पटना, हाजीपुर, मुजफ्फरपुर होते हुए नेपाल जाएगी। प्रति यात्री तेईस हजार छह सौ अस्सी रुपये किराया देना होगा। इस यात्रा में नेपाल के आर्थिक जगहों के अलावा प्राकृतिक स्थानों का चयन किया गया, जिसमें सारगुंड व पॉइंट विंध्यवासिनी मंदिर, डेवी फॉल्स, गुप्तेश्वर महादेव गुफा, मनोकामना माता मंदिर, काठमांडू, पशुपतिनाथ मंदिर, दरबार स्क्वायर, रॉयल पैलेस, स्वयंभूनाथ, चितवन समेत अन्य स्थानों की सैर कराई जाएगी। अगली बड़ी खबर, पटना के बासठ पार्कों में एंट्री फ्री, बारह में प्रवेश करने के लिए देने होंगे पैसे। जी हाँ, पटना पार्क प्रमंडल के अधीन चौहत्तर पार्क है, इसमें से बारह पार्कों को छोड़कर सभी में मुफ्त में सैर कर सकते हैं। कंकड़बाग के रेंज दो में चौवालीस पार्क है। इको पार्क शहीद वीर कुंवर सिंह आजादी पार्क, नवीन सिंह स्मृता पार्क, पुनाचिक पार्क, शिवाजी पार्क शहीद किशोर कुणाल पार्क, हनुमान नगर स्थित दो सौ पचास एमआईजी पार्क, सचिवालय colony park, Shri Krishnapuri park, Shri Krishnanagar park, Bhavam Pokhar park और कंकड़बाग टेम्पो स्ट्रीट स्थित अमृत पार्क में टिकट लेकर सैर करना पड़ेगा। बड़ी खबर, एक साल में bihar में 25 प्रतिशत तक बढ़े ईंट, सीमेंट और बालू के दाम। जी हाँ, bihar में एक साल के अंदर ईंट, सीमेंट और बालू के दाम में 25 प्रतिशत तक बढ़े हैं। महंगाई के बड़े कारण ईंट व्यवसायी ने बताया कि पिछले वर्ष एक ट्रक कोयला तीन लाख रुपए प्रति ट्रक मिलता था, अब यह साढ़े पाँच लाख से छह लाख रुपए प्रति ट्रक हो गई है। मिट्टी मजदूरी और डीजल के दामों में बढ़ोतरी के कारण ईंट का भाव बढ़ना मजबूरी हो गया है। साथ ही उन्होंने बताया कि बढ़े हुए दाम के कारण ईंट बिक्री पर भी असर पड़ा है। इसी तरह लोहा व्यवसायी ने बताया कि डीजल कोयला के दाम में बढ़ोतरी और यूक्रेन युद्ध के कारण पूरे विश्व में लोहे के उत्पादन में गिरावट आई है। मांग बढ़ने के कारण दाम बढ़ रहा है। गिट्टी की ढुलाई व थ्रेसर का संचालन भी डीजल के कारण महंगा पड़ रहा है।
अगली बड़ी खबर, bihar में पहली बार होगा गंगोत्सव। जी हाँ, bihar में पहली बार गंगोत्सव का आयोजन किया जाएगा। पटना व सोनपुर के बीच सबलपुर दियारे में होने वाले इस आयोजन में गंगा नदी से प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से जुटे बारह राज्यों का जुटाव होने की संभावना है। आयोजन में राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कलाकारों को बुलाया जाएगा। महिलाओं की ओर से विशेष तौर पर गंगा आरती की जाएगी। आयोजन के भव्य रूप देने के लिए अभी से ही तैयारी शुरू की गई है। आयोजन में महिला सशक्तिकरण को केंद्र बिंदु में रखा जाएगा। गंगा के उद्गम का नाट्य रूपांतरण कलाकारों द्वारा किया जाएगा। गंगा महाआरती का आयोजन होगा, जिसमें पहली बार केवल स्त्रियों द्वारा इसे कराया जाएगा। महाआरती में 50 स्त्रियों द्वारा नृत्य किया जाएगा। गंगा लीला का मंचन भी होगा। देश में पहली बार इसे नाइट रूप में लाइव दिखाया जाएगा। आयोजन में एक संकल्प यह लिया जाएगा कि वे हर हाल में गंगा को शुद्ध व निर्मल बनाने में सहयोग करेंगे। बड़ी खबर, bihar में प्रमाण पत्र बनवाने का दोगुना आ रहे हैं आवेदन, सर्वर पर बड़ा लोड। जी हाँ, bihar में इन दिनों लोक सेवा का अधिकार अधिनियम के तहत बनने वाले जातीय आय, आवासीय व अन्य प्रमाण पत्रों के लिए दोगुने आवेदन आ रहे हैं। इसका कारण है कि सर्वर पर लोड बढ़ गया है। इसका असर हो गया कि प्रमाण पत्र बनने के बाद भी लोगों को वह तय समय पर नहीं मिल पा रहे हैं। हालांकि शनिवार को रिकॉर्ड एक लाख नवासी हजार से अधिक आवेदनों को निष्पादित किया गया। बेल्ट्रॉन के प्रबंधक निदेशक संतोष कुमार मल्ल ने कहा कि गुरुवार को सर्वर में तकनीकी खराबी आई थी, जिसे उसी रात दुरुस्त किया जा चुका है। चूंकि अभी कई पाठ्यक्रमों के लिए नामांकन का दौर चल रहा है, इसके अलावा कर्मचारी चयन आयोग समेत विभिन्न विभागों में बहाली की प्रक्रिया चल रही है। इस कारण प्रमाण पत्र बनाने की होड़ से मची है। सामान्य प्रशासन विभाग के अनुसार आमतौर पर एक दिन में साठ से सत्तर हजार आवेदन आते हैं, लेकिन पिछले दिनों यह संख्या हर रोज दो लाख तक पहुंच गई है। अब भी एक लाख से अधिक लोग प्रमाण पत्र के लिए आवेदन दे रहे हैं। तेरह मई को एक लाख तेरह हजार छह सौ इक्कीस लोगों ने विभिन्न तरह के प्रमाण पत्रों के लिए आवेदन दिए। इनमें से नौ हजार चार सौ इक्यासी आवेदन तकनीकी कारणों से अमान्य किए गए। वहीं पहले से दिए गए आवेदनों में से एक लाख पचहत्तर हजार छह सौ चार प्रमाण पत्र जारी किए गए। अगली बड़ी खबर, क्रिकेटर एंड्रू सिमंड्स का निधन, कार एक्सीडेंट में गई जान। जी हाँ, खेल जगत के लिए एक बुरी खबर है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर एंड्रू साइमंड्स का निधन हो गया। साइमंड्स सड़क हादसे का शिकार हुए हैं। अपनी कार का एक्सीडेंट होने की वजह से साइमंड्स की मौत हो गई है। एंड्रू साइमंड्स छियालीस साल के थे। आईसीसी की वेबसाइट पर दी गई जानकारी के मुताबिक साइमंड्स अपने गृह राज्य क्वींसलैंड से टाउन्सविल की तरफ जा रहे थे। उसी दौरान उनकी कार का एक्सीडेंट हुआ। पुलिस ने साइमंड्स की मौत की पुष्टि कर दी है। और bihar में एक हजार से अधिक कचहरी सचिवों का नियोजन शीघ्र, पंचायती राज विभाग ने जारी किया आदेश। जी हां, ग्राम कचहरी सचिवों के एक हजार से अधिक रिक्त पदों पर शीघ्र नियोजन होगा। वहीं ग्राम कचहरी में कार्यरत करीब सात हजार सचिवों की सेवा अवधि का विस्तार कर दिया गया है। पंचायती राज विभाग ने शनिवार को इसका आदेश जारी कर दिया है।
इस संबंध में पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा है कि विभाग के निर्णय के आलोक में सभी जिलाधिकारियों और जिला पंचायत राज पदाधिकारियों को कार्रवाई सुनिश्चित करने का निर्देश दिया गया है। मंत्री ने कहा कि पंचायत चुनाव के बाद सभी ग्राम कचहरियों का गठन नए सिरे से कर दिया गया है। इनमें पूर्व से कार्यरत सचिव ही आगे कार्य करते रहेंगे। मंत्री ने बताया कि जिन ग्राम कचहरी में सचिव का पद रिक्त है, वहाँ bihar ग्राम कचहरी सचिव नियोजन सेवा शर्त एवं कर्तव्य नियमावली 2014 के प्रावधानों के अनुरूप नया नियोजन होगा। बड़ी खबर, अब आईजीआईएमएस में हो सकेगा हार्ट ट्रांसप्लांटेशन, जल्द बहाल होगी सुविधा। जी हाँ, हार्ट के मरीजों की सबसे बड़ी समस्या होती है कि उन्हें अगर हार्ट ट्रांसप्लांट कराना है तो bihar के बाहर जाना पड़ता है। अक्सर मरीज दिल्ली और मुंबई जाकर अपना हार्ट ट्रांसप्लांट कराते हैं, लेकिन अब उन्हें और फजीहत नहीं झेलनी पड़ेगी। आईजीआईएमएस में जल्द ही हार्ट ट्रांसप्लांट की सुविधा मिल पाएगी। मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर मनीष मंडल ने इसकी जानकारी दी है कि bihar सरकार की ओर से पाँच साल के लिए लाइसेंस जारी कर दिया गया है। साथ ही उन्होंने बताया कि हार्ट ट्रांसप्लांट शुरू करने की प्रक्रिया भी जारी है, इसके लिए तैयारी की जाने लगी है। लाइसेंस मिलने का इंतजार किया जा रहा था। फिलहाल एक हार्ट लंग मशीन है और एक मशीन की जरूरत होगी। इसके बाद मरीजों का हार्ट ट्रांसप्लांट शुरू कर दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, bihar में तेरह जून तक आएगा मानसून, उत्तर में बारिश तो दक्षिण में प्रचंड गर्मी का अलर्ट, 45 डिग्री तक जाएगा तापमान। जी हाँ, bihar में तेरह जून तक मानसून की एंट्री हो सकती है। इससे पहले मौसम विभाग ने बारिश और गर्मी का अलर्ट जारी किया है। एक तरफ कड़ी धूप और दूसरी तरफ बारिश को लेकर अलर्ट है। उत्तर bihar के तराई वाले जिलों में बारिश की चेतावनी है, जबकि बाकी इलाकों में गर्मी मुसीबत बनी है। राज्य का अधिकतम तापमान इकतालीस डिग्री पहुंच गया है। अगले दो दिनों में चार डिग्री तक बढ़ने का पूर्वानुमान है। ऐसे में सेहत पर मौसम का बड़ा हमला हो सकता है। आपको बता दें कि bihar में पिछले चौबीस घंटे में चौवालीस दशमलव तीन एम एम बारिश हुई है। इस दौरान राज्य के ग्यारह जिलों में बारिश अधिक हुई है, जबकि किशनगंज में सामान्य बारिश रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग के जानकारों का कहना है कि इस बार मानसून को लेकर जो स्थितियां बन रही है, इससे यह साफ है कि इस बार बारिश पूरी तरह से सामान्य होगी। bihar में मानसून भी तेरह से पंद्रह जून के बीच अपने समय से आ जाएगा। साल दो हज़ार इक्कीस में bihar में तेरह जून को यास तूफान के कारण bihar में जमकर बारिश हुई थी। बड़ी खबर, बीएसएससी ने अभ्यर्थियों की परेशानी को देख दिया एक और मौका, स्नातक पास के लिए अवसर। जी हाँ, बीएसएससी की ओर से राज्य के सचिवालय सहायक सहित लगभग आधा दर्जन विभागों में इक्कीस सौ सतासी पदों पर नियुक्ति के लिए अभ्यर्थी अब एक जून तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आयोग की सत्रह मई को ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि समाप्त हो रही थी, जबकि अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन के लिए जाति प्रमाण पत्र, EBC, OBC, WEC, SC, ST आदि प्रमाण पत्र बनवाने में परेशानी आ रही थी। इस कारण काफी संख्या में अभ्यर्थी व विभिन्न छात्र संगठनों ने भी तिथि विस्तारित करने की मांग की थी। bihar राज्य कर्मचारी आयोग की ओर से तृतीय स्नातक लेवल परीक्षा के तहत सचिवालय सहायक के तेरह सौ साठ पदों सहित आधा दर्जन से अधिक विभागों में खाली पदों पर नियुक्ति होनी है। इसके लिए अभ्यर्थी आयोग के वेबसाइट www.bssc.bihar.government.in के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आज के लिए आपका सवाल बताए कि bihar के गांवों में सोलर लाइट लगवाने का काम शुरू हुआ है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।